हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करें एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है खुशखबरी को लेकर बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 के बारे में, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती के अंदर छात्रों के माध्यम से कई ऐसी मांगें बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के चेयरमैन के सामने रखी जा रही थी और अब उन मांगों को लेकर बीपीएससी के माध्यम से उन सभी मांगों को माना जा रहा है। साथ ही साथ जो भी छात्रों की मांगें हैं उनको पूरा किया जा रहा है। इसी के संबंध में बीपीएससी शिक्षक भर्ती के अंदर योग्यता में बड़े बदलाव कर दिए गए हैं, यानी कि ऐसे छात्र जो इस बात को लेकर मांग कर रहे थे कि योग्यता में जो बदलाव है वो किया जाए, उसको यहाँ पर बदल दिया गया है और अब सभी अभ्यर्थी इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं। अब कौन-कौन से वो अभ्यर्थी हैं जो आवेदन कर सकते हैं, साथ ही साथ क्या-क्या योग्यता में बदलाव हुआ है, इसको लेकर हम डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक करते हुए, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं मुद्दे की, और मुद्दा संबंधित है बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 के बारे में, जहां पर आप सभी की योग्यता के अंदर कुछ बड़े बदलाव किए गए हैं। सबसे पहला जो बदलाव देखने के लिए मिलता है वो ये है कि जो सिक्स टू एट की वैकेंसी निकाली गई है बत्तीस हज़ार पदों के लिए, उस बत्तीस हज़ार पदों के लिए बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी थे जो आवेदन नहीं कर पाए थे, यानी कि ना तो रजिस्ट्रेशन कर सकते थे ना ही आवेदन कर सकते थे। और उसकी सबसे बड़ी वजह थी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का होना, यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की वजह से इस वैकेंसी में आवेदन नहीं कर पाए थे, उन सभी अभ्यर्थियों को अब इस वैकेंसी में आवेदन करने का मौका दे दिया गया है। अब वो कौन-कौन से अभ्यर्थी, इसको लेकर जानकारी आपको यहाँ से मिलेगी और जो भी मैं जानकारी दे रहा हूँ वो आपको बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन के माध्यम से भी देखने के लिए मिल जाएगी। आप चाहें तो उस वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा कि शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के लिए कक्षा 6 से 8 तक के स्नातक कोटि यानी कि शिक्षक अभ्यर्थियों की शिक्षा विभाग की संबंधित योग्यता को बदलाव कर दिया गया है, यानी कि इसकी अर्हता में संशोधन किया गया है। अब संशोधन करने के बाद क्या योग्यता बनती है, आपको दो तीन अलग-अलग योग्यताएं दिखाऊंगा। पहले ही वाली कवर कर लेते हैं। पहली है एकीकृत B.Ed एमएड डिग्री वाले भी बन सकते हैं शिक्षक, यानी कि जिन्होंने एकीकृत B.Ed एमएड किया है वो भी यहाँ पर शिक्षक बन सकते हैं। इसी तरीके से अगर बात की जाए, शिक्षा विभाग ने कक्षा 6 से लेकर 8 तक की स्नातक कोटि के शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए संशोधित अर्हता जारी की है। विभाग ने कहा है कि पूर्व में निर्गत अधिसूचना के शिक्षक अर्हता समाहित करते हुए 19 मई 2023 के आदेश को संशोधित किया गया है। विभाग ने नई अधिसूचना में साफ किया है कि न्यूनतम 50% अंकों के साथ में अगर आपने बीसीए तथा प्रारंभिक शिक्षा के अंदर द्विवर्षीय डिप्लोमा B.Ed या विशेष शिक्षा के अंदर B.Ed न्यूनतम 55% मार्क्स के साथ में अथवा उसके समकक्ष ग्रेड के साथ आपने एमसीए और तीनों वर्षीय एकीकृत B.Ed या एमएड भी इस नियुक्ति के लिए योग्य होंगे। यानी कि उन्होंने अब स्पष्ट कर दिया है कि जो बीसीए वाले अभ्यर्थी हैं वो भी अब इसमें शिक्षक बन सकते हैं। यानी कि जिन अभ्यर्थियों के मन में सवाल था कि हम बीसीए वाले अभ्यर्थी, एमसीए वाले अभ्यर्थी जो इस वैकेंसी में आवेदन करना चाहते हैं, योग्यता होने के बावजूद भी B.Ed कर चुके हैं लेकिन आवेदन करने का मौका नहीं मिल रहा था, अब इन सभी अभ्यर्थियों को इस वैकेंसी में आवेदन दे दिया गया है, जैसा कि आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगा। जैसा कि आप सभी को यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात की जाए बीसीए एमसीए वाले योग्य यानी कि सिक्स टू एट के लिए जो अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं, बीसीए एमसीए वाले अभ्यर्थी, वो सभी अभ्यर्थी अब इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर कोई अभ्यर्थी आवेदन अभी भी नहीं कर सकता है तो वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते हैं एग्रीकल्चर वाले अभ्यर्थी, क्योंकि इन अभ्यर्थियों के लिए समस्या ये है कि इनका कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा था। अब यहाँ पे इसमें बदलाव कर दिया गया है। अब आप आवेदन कर सकते हैं कि नहीं, कमेंट करके बताएं आपकी क्या योग्यता है और आपकी क्या समस्या है, जिससे कि आयोग तक आयोग तक आपकी मांगों को पहुंचाया जा सके। क्योंकि बीसीए एमसीए वाले अभ्यर्थियों ने लगातार अपनी मांग उठाई थी और उनकी जो मांग है वो पूरी हो गई है। इसी के साथ अगर बात कर ली जाए दूसरे मुद्दे के बारे में जो कि संबंधित है कि भाई अब जो CTET appearing वाले अभ्यर्थी हैं उनके लिए क्या होगा, क्या बिना टेट CTET के भी हम यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं सिक्स टू एट की वैकेंसी के लिए? तो अगर आप बात करें नौ से लेकर दसवीं और ग्यारह से लेकर बारहवीं के लिए, उसमें तो आपके पास CTET की कोई आवश्यकता नहीं है। आपके लिए बस एस टी ई टी होना चाहिए, जो कि बिहार सरकार हर साल में दो बार करवाती है, S T E T paper one paper two. पहले नहीं होता था, लेकिन अब आने वाले समय के अंदर साल में दो बार कराया जाएगा। तो नौ से लेकर दस, इसके अलावा ग्यारह से लेकर बारहवीं के लिए आपके पास एस टी ई टी का पेपर वन पेपर टू होना चाहिए। लेकिन अगर बात की जाए सिक्स टू एट के लिए, उसमें जो योग्यता अभी भी रखी गई है वो यही है कि आपके पास में CTET होना चाहिए। अगर आपके पास CTET नहीं है तो आपके पास बी टेट होना चाहिए, यानी कि बिहार का टी ई टी होना चाहिए। अगर ये दोनों आपके पास नहीं है, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी इस बात को लेकर भी परेशान हैं जिनके पास ना तो CTET है ना बी टेट है, अब वो क्या करें आवेदन करने के लिए। तो इसको लेकर मैंने आप सभी को पहले भी कहा था, फिर से कहूँगा कि अगर आप सही तरीके से एकजुट होकर अपनी मांगें उठाते हैं तो निश्चित तौर पर CTET appearing वाले अभ्यर्थियों को भी मौका मिल जाएगा। बेशक बीपीएससी के चेयरमैन के माध्यम से कहा गया है कि B.Ed और CTET appearing वाले अभ्यर्थियों को अभी मौका देने के लिए विचार नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर आप लोग प्रेशर बनाते हैं तो वो आने वाले समय के अंदर निश्चित तौर पे इस मामले पर विचार करेंगे, बल्कि आपको इसमें सम्मिलित भी करेंगे। यानी कि सिंपल सी भाषा ये है कि भाई बिना टेट और CTET के आप इस वैकेंसी में अभी आवेदन नहीं कर सकते सिक्स टू एट के लिए। और CTET अपीयरिंग को मौका मिलेगा कि नहीं, तो इसको लेकर मैं अभी भी कह रहा हूं कि अगर आप लोग एकजुट होकर अपनी मांग उठाते हैं, जैसे कि बीसीए एमसीए वाले अभ्यर्थियों ने उठाई, उन्होंने अपनी मांग आयोग तक पहुंचाई, आयोग पर दबाव बनाया, ज्ञापन दिए और उसका परिणाम आपको देखने के लिए मिला कि शिक्षा विभाग के माध्यम से योग्यता में बदलाव करके इन अभ्यर्थियों को आवेदन करने का मौका दे दिया। बल्कि अब ये अभ्यर्थी आवेदन भी करेंगे और नौकरी के लिए बैठेंगे भी, और तैयारी अच्छी हुई तो नौकरी भी ले लेंगे। ऐसे ही अगर CTET अपीयरिंग वाले अभ्यर्थी अपनी मांगें उठाते और सरकार तक अपनी बातें पहुंचाते तो निश्चित तौर पर CTET अपीयरिंग वाले अभ्यर्थियों को मौका मिल जाता। अभी भी देर नहीं हुई है, अगर अभ्यर्थी एकजुट हो जाएं तो निबंधन की जो तारीख है वो बढ़ा दी जाएगी और आवेदन की तारीख अभी काफ़ी पड़ी हुई है, 25 नवंबर तक लास्ट डेट रखी गई है। फिलहाल उम्मीद है कि आपके सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे कि कौन-कौन अभ्यर्थी अब इसमें आवेदन कर सकते हैं, क्या-क्या योग्यता में बदलाव हुए हैं। अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for watching this video.